से
के जी एम यू में भी इसका प्रयोग किया गया है पेशेंट्स पर, और क्या रिजल्ट रहा
जी जी हाँ, अभी अभी कल मैंने दिया है, फर्स्ट आ, मैंने दिया है,
उसका? रिजल्ट क्या रहा?
अभी कल दिया है मैंने। अभी तो देखेंगे, अभी पेशेंट पर ट्रायल करेंगे, अभी तो कल मैंने दिया है।
अच्छा, आपने डोनेट किया है प्लाज्मा,
कोई ऐसा कल मैंने अभी डोनेट किया है। अभी कोई ऐसा पेशेंट होता है जो काफी क्रिटिकल होगा तो ऐसे पेशेंट में हम इसका ट्रायल करेंगे।
ठीक है। आपको भी प्लाज्मा देने में कोई दिक्कत तो नहीं आई?
नहीं नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं। ये एक इजी और पेनलेस प्रोसीजर है और हम उन सभी लोगों से अपील करते हैं जो लोग ठीक होके घर पे चले गए हैं और स्वस्थ हैं, उन लोगों को भी आगे बढ़ना चाहिए, आगे आना चाहिए और प्लाज्मा डोनेशन में हेल्प करना चाहिए।
ठीक है। डॉक्टर सरीन, ये बताइए कि अभी आप थोड़ी देर पहले ये कह रहे थे कि plasma therapy में अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है, लेकिन अभी इसको आप लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं। क्या ऐसी बातें हैं जो आपको लग रहा है कि अभी ऑब्जर्व करना और चाहिए? क्यों इसमें थोड़ा और वक्त ले रहे हैं आप लोग?
देखिए, साइंस जो है ना, that is truth and that has to be repeated. If the science is not reproducible then it is not correct. So firstly, multiple people, multiple trials, multiple centers must reproduce the results. Number two, अगर हम इसको देखें इस भाषा में कि अभी ये ठीक हो गए, ये कहना मुश्किल है। मरीज़ घर चले जाएं, उनका वायरस ख़त्म हो जाए और वो और लोगों के अपेक्षा में ज़्यादा बेनिफिट हो, मतलब जल्दी रिकवर हो। पहले पर इसके लिए समझना ज़रूरी है कि हम plasma therapy किस ग्रुप के पेशेंट को दे रहे हैं। वो पेशेंट्स जिनमें कि जैसे आप और हम, उनका रेस्पिरेशन हमारा दस, बारह, चौदह मिन, पर मिनट होता है, पर जिन पेशेंट्स के अंदर अगर न्यूमोनिया हो जाए, कोरोना हो, तो उनका रेस्पिरेटरी रेट एक मिनट में तीस से ऊपर तक हो सकता है। Thirty times per minute they are breathing. और ऑक्सीजन जो हमारी आपकी करीब निन्यानवे परसेंट होती है सैचुरेशन, वो तिरानवे परसेंट से भी कम हो जाए, मतलब उनको बिना ऑक्सीजन के extra high quality high quantity oxygen के वो बच नहीं सकते, या उनके लंग्स में बड़े बड़े निमोनिया के पैचेस हैं, लंग डैमेज हो जाता है उनका। ऐसे व्यक्ति में जो कि बहुत सिक है, जिसमें बचने की उम्मीद नहीं है, ऐसे मरीज़ के अंदर हम प्लाज्मा देना चाहते हैं। वो नहीं जिनको कि कोई सिम्टम नहीं है, घर पे बैठे हैं, सिर्फ कोरोना से इन्फेक्टेड है, उनमें plasma therapy नहीं देनी है।
हम्म
हमें उन्हें देनी है जो कि हो सकता है बचे नहीं। ऐसे व्यक्ति में जहां और कोई थेरेपी नहीं है, अगर आप थेरेपी दें और वो व्यक्ति जल्दी ठीक हो जाए, वेंटिलेटर पे ना जाए या वेंटिलेटर पे है तो उससे निकल आए, उसके ऑर्गन फेलियर नहीं हो, किडनी डैमेज नहीं हो, या उसका जो है ब्रेन या उसका हार्ट नहीं फेल हो, ऐसे अगर हम लोग इलाज के फ़ायदे हों। और इसको हमें काफ़ी अरसे तक देखना है कि व्यक्ति आई सी यू से बाहर निकले, वेंटिलेटर से बाहर निकले, जनरल
अच्छा सर, हमारे पास थोड़ा वक्त कम है, मैं आपसे कुछ एक दो सवाल पूछ रहे हैं, अगर आप छोटे में उनके जवाब दे सकें। अभी जो लोग ये सुन रहे होंगे उनके मन में ये सवाल होगा कि अगर मान लीजिए इतने सारे कोरोना पेशेंट्स ठीक होकर घर भी गए हैं, अगर उनका प्लाज्मा लेकर, क्योंकि अगर कमजोरी नहीं हो रही है, और लोगों को एहतियातन भी दिया जा सकता है क्या कि वो रोग प्रतिरोधक क्षमता कोरोना के खिलाफ तैयार हो जाए, क्या भविष्य में ये भी प्रयोग किया जा सकता है क्या?
जी आज की तारीख में ऐसा कोई है नहीं, पर हाँ इसी प्लाज्मा से अगर कोई अच्छी कंपनीज इंडिया की आई वी आई जी जो एक हाई क्वालिटी ग्लोबुलिन्स बना करके दे सकते हैं, वो एक पॉसिबिलिटी है। ये हेपेटाइटिस बी के अंदर ट्राई किया गया था। दूसरा मैं कहना चाहूँगा कि व्यक्ति कई बार प्लाज्मा दे सकता है। जैसे ब्लड डोनेशन हर तीन महीने में दिया जाता है, पर आप प्लाज्मा हर दस दिन में दे सकते हैं, कोई कमज़ोरी नहीं आती।
हम्म
तीसरा, जैसे कि अभी रोज़ रमज़ान चल रहा है, अगर आप रोज़े भी रख रहे हैं तो भी आप खाना खाएं, उसके बाद में शाम को छः बजे सात बजे के बाद में भी आप जा कर के हॉस्पिटल्स में आप अपना ब्लड डोनेट कर सकते हैं, प्लाज्मा डोनेट कर सकते हैं।
अच्छा सर, जो कोरोना से ठीक हो गया, जी जी, जो कोरोना से ठीक हो गया वो कितने दिन बाद प्लाज्मा दे सकता है?
तो मेरे विचार से इस समय उन सारे व्यक्तियों के लिए और एक अपील है जी, तो वो सारे व्यक्ति अगर रिपीटेडली भी ब्लड दें,
और दूसरा, उसके मन में एक डाउट ये होगा सर कि फिर प्लाज्मा देने हॉस्पिटल जाना होगा, कहीं इंफेक्शन तो नहीं हो जाएगा?
जी हाँ, नहीं, पहली बात कोरोना से जो रिकवर कर गए हैं उनके अंदर री इन्फेक्शन कोरोना से पाया गया है कोरिया में कई जगह पर, बहुत कम है। अगर आपको सेकंड टाइम भी कोरोना होता है by rare chance, even then it is a mild disease, पर अस्पताल में कोरोना नहीं होगा। एक सेपरेट एरिया होता है, ब्लड का कलेक्शन का एक सेपरेट एरिया होता है और doctors पूरा ध्यान रखते हैं। और ये याद रखें, जितनी बार आप प्लाज्मा देंगे या ब्लड देंगे, नई एंटीबॉडीज बनेंगी, आपकी बॉडी स्ट्रॉन्गर होगी, वीक नहीं होगी किसी हालत में, हीमोग्लोबिन कम नहीं होगा, आपको वीकनेस नहीं आएगी। और फिर doctors बहुत ध्यान रखते हैं, उनका जो डोनेशन देते हैं उनको मॉनिटर करते हैं प्रॉपरली। तो मेरे विचार से डोनेशन एक इबादत है, एक तरह से आपका एक राष्ट्र के नाम समर्पण है।
जी
और उन सारे मरीजों के लिए, हज़ारों मरीजों के लिए जो सिख हैं, I think donors are required to be saluted and they must collectively go to hospitals for plasma donation.
Ji, doctor Sarin, doctor Khan और आप जैसे तमाम doctors को IndiaTV की तरफ से हम शुभकामनाएं दे रहे हैं कि आपका ये प्रयोग कामयाब हो और भारत में बहुत सारे लोगों को राहत मिले इस plasma therapy से। और स्मृति, आपका बहुत शुक्रिया, आपने बताया लोगों के मन में जो डर था प्लाज्मा डोनेट करने को लेकर उसे दूर किया। हम उम्मीद करते हैं बहुत सारे ऐसे कोरोना पेशेंट्स जो ठीक हुए हैं वो सामने आएंगे। इससे कोई कमजोरी नहीं होती, कोई दर्द नहीं होता। आप एक बार नहीं कई बार प्लाज्मा डोनेट कर सकते हैं। देश के लिए, देशवासियों के लिए आगे आइए और प्लाज्मा डोनेट कीजिए। बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए।